यह saar sangrah का आज वीडियो नंबर 26 होने वाला है। अगर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह saar sangrah आपका जरूर देखना चाहिए, जो कि platform के द्वारा जारी किया गया है। इसमें पूरे आपको NCERT का निचोड़ देखने को मिलता है। अगर आप इसे तैयार कर लेते हैं तो एक्स्ट्रा आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसमें पूरे सब्जेक्ट का one_liner आपको देखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नंबर 26। वीडियो नंबर 26 में शुरू हो रहा है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन। अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन के बाद से यह स्वतंत्रता संग्राम का इसमें क्वेश्चन होगा। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था? कमल और रोटी था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मंच से बोलने वाली प्रथम महिला कौन थी? श्रीमती कमला गांगुली। 1917 के कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्ष कौन था? एनी बेसेंट। सरोजिनी नायडू कांग्रेस अध्यक्ष कब और किस अधिवेशन में बनी? 1925 में कानपुर अधिवेशन में। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। आज़ादी के आवाज नाम से रेडियो चलाकर जंगलों में छिपकर गुप्त सूचनाओं के प्रशासन प्रसारण का कार्य किस महिला क्रांतिकारी ने किया था? उषा उषा मेहता ने किया था। कांग्रेस के संस्थापक ए ह्यूम कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? कभी नहीं। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। उस समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? पंडित मदन मोहन मालवीय थे उस समय के कांग्रेस अध्यक्ष। पंडित मोतीलाल नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? 1919 में बने थे पंडित मोतीलाल नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष। रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्मदिन 6 मई अठारह सौ इकसठ को, यही जन्म भारत के एक महान व्यक्ति का भी है। इन्होंने इंडिपेंडेंट नामक समाचार पत्र भी निकाला था। वह कौन महान व्यक्ति था? Pandit Motilal Nehru. Servant of India Society की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। नासिक के जैक्सन हत्याकांड के प्रमुख अभियुक्त कौन थे जिन्हें 19 अप्रैल 1910 ईस्वी में फांसी दी गई थी? अनंत कन्हेरे। इंडियन मिरर नामक पत्र के संपादक कौन थे? केशव चंद्र सेन थे इंडियन मिरर के संपादक। पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित हुआ? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में भारत ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग सन उन्नीस सौ उनतीस में की थी? कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में। किसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस की थी? जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया? 1930 में प्रारंभ किया था। आजाद हिंद फौज की स्थापना का निर्णय कब लिया गया? 1942 में बैंकॉक में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की सभा में लिया गया था। Who lives if India dies, ये किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने।
अठारह के विद्रोह में कानपुर का नेतृत्व नाना साहेब ने किया था। उस समय वहां का अंग्रेज जनरल कौन था? जनरल हैवलॉक था। हैवलॉक, हैथलॉक नहीं, हैवलॉक था। गांधी जी ने अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना कब की? मई 1916 में। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरुद्ध हुए आंदोलन के समय स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। कांग्रेस के गोलमेज सम्मेलन की किस बैठक में भाग लिया? केवल दूसरी बैठक में। दिल्ली षड्यंत्र केस में किसके द्वारा मुखबरी की गई थी? दीनानाथ द्वारा। उन्नीस सौ सैंतीस में जन जागरण मंच की स्थापना कहाँ की गई? मैसूर राज्य में, जो कि अभी कर्नाटक राज्य है। अगर यह वीडियो सीरीज आप सभी को अच्छा लग रहा हो तो वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दिखाइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? बटुकेश्वर दत्त। कृत हितकारिणी सभा के संस्थापक कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। साइमन कमीशन के विरोध में प्रदर्शनकारियों द्वारा पुलिस लाठीचार्ज में घायल होने से किस राष्ट्रवादी नेता की मृत्यु हुई, जिसका बदला लेने के लिए सरदार भगत सिंह ने पुलिस अधिकारी सैंडर्स की हत्या की थी? लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय पर हमला हुआ था। डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेसिडेंस की रचना किसने की? अरविंद घोष ने। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को किस वर्ष गैरकानूनी घोषित किया गया? 1934 में। 1935 के भारतीय अधिनियम के संयुक्त संसदीय कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? लॉर्ड लिनलिथगो। जिन्ना ने किस दिन को मुक्ति दिवस मनाने का आदेश मुसलमानों को दिया? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को दिया था। सोवियत संघ में हुए कम्युनिस्ट अंतर्राष्ट्रीय के द्वितीय अधिवेशन में किस भारतीय ने भाग लिया? मानवेंद्र नाथ राय ने। 1923 के विधानसभा चुनाव में स्वराज्यों को किस राज्य में बहुमत हासिल हुआ? मध्य प्रदेश में। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई थी? 1936 में। खासी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तीरथ सिंह ने। वारेन हेस्टी ने सत्रह सौ बहत्तर में प्रयोग के तौर पर लगान वसूलने का अधिकार किसको दे दिया? ठेकेदारों को। मुस्लिम लीग की सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया गया? किस वर्ष से? 1946 में मुस्लिम लीग का प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया। क्या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों की अंग्रेजों के विरुद्ध मुकदमे पैरवी की थी? नहीं। स्वतंत्रता संग्राम के त्रिगुट लाल बाल और पाल में कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बना? लाला लाजपत राय। मोहम्मद अली जिन्ना का चौदह सूत्री प्रस्ताव किसके विरुद्ध था? नेहरू रिपोर्ट के। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कांग्रेस का रेडियो संचालन का श्रेय किसे दिया गया? उषा मेहता को दिया गया था रेडियो संचालन का कार्य। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुम तैयबजी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने गोलमेज सम्मेलन के कितनी बैठकों में भाग लिया था? तीनों बैठकों में। 1940 में संचालित व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे। यह किसकी उद्घोषणा थी कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसकर लेकर आऊंगा? बाल गंगाधर तिलक की। बाल गंगाधर तिलक कितनी बार राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने? एक भी बार नहीं बने थे।
एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? विलियम जोन्स थे। पाकिस्तान की मांग, पाकिस्तान की मांग किस वर्ष की गई? 1940 में। मुस्लिम के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था का प्रावधान पहली बार किस एक्ट में किया गया? 1909 के एक्ट में। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की? मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने। ब्रिटिश भारत ने महात्मा गांधी को कैद किया था 10 मार्च 1922 को। अगर यह वीडियो सीरीज आप सभी को अच्छा लग रहा हो और किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो और एक ही जगह पे आपकी पूरे सब्जेक्ट का one_liner चाहिए तो यह platform आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। इस चैनल पे बने रहिए, आपको एक से एक अच्छे कंटेंट आप सभी के लिए उपलब्ध कराया जाएगा।